नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का Roshan Sah Studypoint पे। और आज की वीडियो में हम 11th class political science का जो दूसरी बुक है जिसका नाम है राजनीतिक सिद्धांत, इस बुक से हम फर्स्ट चैप्टर को समझने वाले हैं। और जो फर्स्ट चैप्टर का जो नाम है राजनीतिक सिद्धांत एक परिचय, ठीक है। तो गाइस ये जो चैप्टर है इसमें हम कुल मिला के राजनीति क्या होता है, राजनीति का क्या मतलब है, ठीक है, राजनीतिक सिद्धांत क्या होता है और राजनीति को हमें क्या क्यों पढ़ना चाहिए, किन कारणों से हम राजनीति का अध्ययन करते हैं, इन टॉपिक को हम समझने वाले हैं। तो चैप्टर जो है इस बुक के जो चैप्टर है बहुत ज़्यादा छोटे चैप्टर है और लगभग दो पार्ट से ज़्यादा वीडियो बनाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। दो पार्ट में हम क्या करेंगे, हर एक चैप्टर को दो दो पार्ट में बांट के हम समझ लेंगे, तो ज़्यादा समय नहीं लगेगा। फर्स्ट टर्म से पहले ही आपका सिलेबस में कंप्लीट करवा दूंगा। दोस्तों इसके अलावा जो हमारी जो पहली बुक है संविधान सिद्धांत और व्यवहार, उसके जितने भी चैप्टर है सभी चैप्टर की जो टॉपिक्स है उसको मैंने एनिमेशन वीडियो के माध्यम से समझा दिया है और जितने भी चैप्टर की एमसीक्यू क्वेश्चन है, एमसीक्यू क्वेश्चन की वीडियो भी मैंने अपलोड कर दी है, तो उन सभी वीडियो को आप लोग जरूर देख लें। चलिए दोस्तों फिर आज की इस वीडियो को हम शुरू करते हैं, अपने टॉपिक को समझना स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले हम समझते हैं कि राजनीति होता क्या है, राजनीति का मतलब क्या है, हम राजनीति से क्या समझते हैं। देखिए दोस्तों राजनीति जो है एक तरीके से राज प्लस नीति, यानी कि राज करने की जो नीति है उसी को हम क्या कहते हैं, राजनीति कहते हैं। देखिए दोस्तों राजनीति जो है, राजनीति शब्द की जो उत्पत्ति है वो ग्रीक शब्द पोलिस से हुआ है, जिसका अर्थ होता है नगर या फिर राज्य, ठीक है। मतलब जो राजनीति जो शब्द है उसकी उत्पत्ति ग्रीक शब्द पोलिस से हुआ है। किससे हुआ है? पोलिस, जिसका अर्थ क्या है, नगर राज्य। देखिए दोस्तों राजनीति विज्ञान का जो जनक है, राजनीति विज्ञान का जनक अरस्तु को माना जाता है, जो कि यूनान के एक बहुत ही प्रसिद्ध विद्वान थे। और इसके अलावा अरस्तु ने जो पुस्तक लिखा था उसका नाम था पॉलिटिक्स, ठीक है। पॉलिटिक्स नामक जो पुस्तक है वो अरस्तु ने लिखा था। आप याद रखिए ये क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में कि राजनीति विज्ञान या राजनीति का जनक किसे माना जाता है और अरस्तु ने कौन सी पुस्तक लिखी थी। इसके अलावा दोस्तों आपको ये पता होना चाहिए जो हिस्ट्री है, हिस्ट्री इतिहास जो है, इतिहास का जनक है हेरोडोटस, ठीक है। हेरोडोटस या जो राजनीति विज्ञान के जनक है अरस्तु, इन सभी का संबंध जो था यूनान से ही था। यूनान को एक तरीके से विद्वानों की भूमि मानी जाती है। विद्वानों का जन्म, मतलब अधिकांश जो प्राचीन विद्वान थे उनका जो जन्म था यूनान में हुआ था, ठीक है। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि राजनीति को लेकर लोगों के विचार क्या है। यहाँ पे हम बात करते हैं दो दृष्टिकोण को हम समझने की कोशिश करते हैं कि जो आम लोग हैं वो राजनीति को किस तरीके से देखते हैं, किस तरीके से सोचते हैं, और जो विद्वान है या जो पढ़े लिखे लोग हैं वो राजनीति को किस तरीके से सोचते हैं। ज़्यादातर हम विद्वानों की बात करते हैं। देखिए दोस्तों आम लोगों के हिसाब से जो राजनीति है वो दाव पेच से भरा हुआ है, है ना, जहाँ पे भ्रष्टाचार, चोरी, दल बदल, झूठ, हिंसा, घोटाला, ये सब चीज़ें राजनीति में शामिल है। एक तरीके से आम लोगों की यही अवधारणा है। हम भले ही इलेक्शन जब होता है हम वोट डालते हैं, लेकिन हम फिर भी कहते हैं ये नेता चोर है, ये नेता दल बदल करता है, पहले किसी दूसरे दल में शामिल होके अपना मतलब सीट जीता और उसके बाद किसी दूसरे दल में शामिल हो गया, है ना। हिंसा, हिंसा को हम कहते हैं भाई ये जो नेता है वो बहुत ज़्यादा हिंसा करता है या फिर हिंसा को बढ़ावा देता है, ठीक है। या फिर हम कहते हैं कि भाई ये नेता है, कोई भी नेता है, हम नाम, नाम क्या ही ले, हम जो भी नेता है झूठ बोलता है, घोटाले करते हैं, तो हम एक तरीके से राजनीति को इन्हीं सब चीज़ों में से हम एक तरीके से संलग्न मानते हैं कि इन्हीं सभी चीज़ों से जुड़ा हुआ है राजनीति। लेकिन दूसरी तरफ अगर हम कुछ विद्वानों की बात करें तो विद्वानों के अनुसार राजनीतिक कल्याण का एक माध्यम है। जो नेता है, नेता या जन नेता जो है, ठीक है, उनके लिए राजनीति क्या है, वो तो ये सोचते हैं कि भाई कल्याण का एक माध्यम है, उसके माध्यम राजनीति के माध्यम से वो क्या कर सकते हैं, लोगों का कल्याण कर सकते हैं। अब देखिए दोस्तों, जो अरस्तु थे, अरस्तु ने एक तरीके से राजनीति को शासन करने की कला के रूप में परिभाषित किया था। उनका कहना यह था कि जो राजनीति है वो शासन करने की एक कला है, ठीक है, ये चीज भी आप याद रखिए। उसके बाद हम बात करते हैं महात्मा गांधी की। महात्मा गांधी जी का विचार क्या था राजनीति को लेकर, तो महात्मा गांधी ने ये बात कही थी, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, पेपर में आ सकता है ये लाइन। महात्मा गांधी जी ने कहा कि राजनीति ने हमें सांप की कुंडली की तरह क्या कर रखा है, जकड़ रखा है, ठीक है। सांप जो कुंडली में अगर किसी भी चीज को फंसा लेता है तो उससे कभी कोई निकल नहीं सकता है। उसी प्रकार से महात्मा गांधी जी ने राजनीति का वर्णन किया। उन्होंने कहा है कि राजनीति एक तरीके से सांप की कुंडली की तरह हमें जकड़ रखा है और इससे जूझने के अलावा हमारे पास कोई अन्य रास्ता नहीं है। ये बात किसने कही? महात्मा गांधी ने कही। किसको लेकर? राजनीति को लेकर। दोस्तों अब हम समझते हैं कि जो राजनीति सिद्धांत है वो क्या होता है। हमने राजनीति को तो समझ लिया, ठीक है, लेकिन अब हम समझते हैं कि ये राजनीतिक सिद्धांत है वो क्या है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे सबसे पहले आपको सिद्धांत को समझना होगा, ये सिद्धांत होता क्या है। देखिए दोस्तों, सिद्धांत का मतलब है किसी चीज को सिद्ध करना, ठीक है। सिद्धांत में हम क्या करते हैं, किसी चीज का कारण और वो क्या चीज है, उसके क्या होने के कारण है, उन सभी चीजों को हम जब सिद्ध कर देते हैं तो एक तरीके से वो सिद्धांत बन जाता है, ठीक है। तो दोस्तों अगर हम राजनीति सिद्धांत की बात करें तो राजनीति सिद्धांत क्या है? राजनीति सिद्धांत उन विचारों और नीतियों को व्यवस्थित रूप से दर्शाता है जिसके माध्यम से जो हमारे समाज है, हमारे जो सामाजिक जीवन है, हमारी जो सरकार है और जो हमारा संविधान है, उसने क्या किया, एक तरीके से आकार ग्रहण किया है, ठीक है। इसी चीज को हम क्या करते हैं, सिद्धांत कहते हैं, राजनीतिक सिद्धांत कहते हैं। अगर आप और आसानी से अगर राजनीतिक सिद्धांत को समझना चाहते हो तो हम अगर अगले टॉपिक को समझें कि यार राजनीति सिद्धांत में हम क्या पढ़ते हैं, ठीक है, हम राजनीति सिद्धांत में किन चीजों का अध्ययन करते हैं, आप इसको समझ लीजिए तो आप राजनीति सिद्धांत को आसानी से समझ सकते हैं। देखिए दोस्तों, राजनीति सिद्धांत में हम जीवन के जो विभिन्न पहलू है उसका अध्ययन करते हैं। हमारे जीवन के विभिन्न जो पहलू है उसका अध्ययन करते हैं, जैसे कि हमारा जो सामाजिक जीवन है, हमारा जो राजनीतिक जीवन है, इन सब चीज़ों का अध्ययन करते हैं। हम अपने सरकार का अध्ययन करते हैं, हम अपने संविधान का अध्ययन करते हैं, है ना। हम स्वतंत्रता जैसे विचारों का अध्ययन करते हैं, समानता जैसे विचारों का अध्ययन करते हैं, हम न्याय की बात करते हैं या फिर हम लोकतंत्र की बात करते हैं, तो ये सब राजनीतिक सिद्धांत का ही विषय है। इसके अलावा अगर हम धर्मनिरपेक्षता की बात करें, धर्मनिरपेक्षता मतलब आप समझते ही है क्या होता है।
ठीक है, इसके अलावा हम विद्वानों के अगर विचारों की बात करें तो इन सभी चीज़ों का अध्ययन हम किस में करते हैं? हम राजनीति में करते हैं। राजनीति का एक मुख्य विषय है, ठीक है, जैसे कि आप लोगों को मैंने राजनीति का मुख्य विषय क्या बता दिया, सामाजिक जीवन, सरकार की बात करते हैं, हम संविधान का अध्ययन करते हैं, स्वतंत्रता, समानता, है ना, न्याय जैसी जो विचारधारा है, लोकतंत्र, धर्म निरपेक्षता और विद्वानों के अलग अलग विचार जो होते हैं, उन सभी चीज़ों का अध्ययन हम किसमें करते हैं, राजनीति में करते हैं। सो गाइस, ये आपका जो फर्स्ट पार्ट का वीडियो था जिसमें मेरे को जितने भी टॉपिक समझाने थे मैंने समझा दिया है। अब बाकी के जो टॉपिक है आपको सेकंड पार्ट में समझाया जाएगा। सो गाइस, मैं उम्मीद करता हूं आप लोगों को इस वीडियो में जितने भी टॉपिक समझाए गए हैं आपको समझ में आ गए होंगे। यार वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को अपने दोस्तों तक शेयर करो, ठीक है, ताकि आपके दोस्त भी इन वीडियोस के माध्यम से अपना फायदा उठा सके, अपने स्टडी को और ज़्यादा बेहतर कर सके। इसके अलावा अगर आप लोगों ने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दे, ताकि मेरी चैनल पे आने वाली जितनी भी वीडियो है सभी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। आप लोगों को पता है कि इस चैनल पे सभी टॉपिक को एनिमेशन वीडियो के माध्यम से बहुत ही आसान और बहुत ही सरल भाषा में आपको समझाया जाता है। और एक बार अगर इस चैनल पे आप किसी भी वीडियो को देख लेते हो तो ऐसा है नहीं कि कोई भी टॉपिक आपको समझ में नहीं आएगा, और मतलब हर एक टॉपिक आपको बहुत ही आसानी से और बहुत ही सरल भाषा में समझ में आ जाएगा, ठीक है। और आपको एक बार अगर इस चैनल की वीडियो को आप देख लेते हो तो किसी और चैनल पे जाने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी और कहीं भी दूसरी वीडियो को देखने की जरूरत आपको नहीं होगी। तो चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं फिर आप लोगों से अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।